नमस्कार, कैसे हैं आप लोग और कैसी चल रही है आपकी पढ़ाई? मुझे उम्मीद है आप लोग अच्छे तरीके से पढ़ रहे होंगे। कुछ कमेंट्स कमेंट बॉक्स में आए हुए थे कि भैया Mendal Ka niyam को पढ़ा दीजिए, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है और अक्सर इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यदि आप क्लास टेंथ के उसके बायोलॉजी की बात की जाए तो वहाँ पर भी क्वेश्चंस हैं, और यदि class 12th biology की की जाए तो वहाँ पर भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो Mendal Ka niyam आपका बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट टॉपिक है बोर्ड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और अगर बोर्ड एग्जाम को हटा करके देखा जाए तो भी Mendal Ka niyam बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। चलिए चलते हैं Mendal Ka niyam की तरफ। सबसे पहले देखते हैं मेंडल के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। मेंडल ऑस्ट्रिया देश के ब्रून नामक शहर में रहते थे। कहाँ पर? ऑस्ट्रिया देश के ब्रून नामक शहर में। वहां पर एक चर्च हुआ करता था और उस चर्च में मेंडल पादरी का कार्य करते थे। तो वहां पर एक गार्डन था, बगीचा था। तो उसी बगीचे में मेंडल क्या करते थे, कुछ पौधों को पानी वगैरह डालने का काम किया करते थे। और मेंडल एक प्रोफेसर भी थे, पढ़ाने पढ़ाते भी थे। तो वहां पर मेंडल को एक आइडिया आया और वहीं पर मेंडल ने मटर के पौधे पर, किस पे? पी, है ना, मटर के पौधे पर, जिसका वैज्ञानिक नाम होता है पाइजम सैटाइवम, सैटाइवम पर मेंडल ने अपने प्रयोग किए। जब मेंडल अपना प्रयोग करते हैं मटर के पौधे पर, क्वेश्चन यहां से एक और पूछा जाता है कि बताइए मेंडल ने अपना प्रयोग मटर के पौधे पर ही क्यों किया? क्योंकि मटर का पौधा बगीचे में आसानी से उगाया जा सकता था। मटर का पौधा एक वर्षीय था। मटर का पौधा, मटर के पौधे में स्वपरागण और परपरागण की क्रिया दोनों कराई जा सकती थी, है ना। इसमें से आसानी से प्रभावी और अप्रभावी लक्षणों को आसानी से देखा जा सकता था, है ना। सात लक्षण लिए थे मेंडल मटर के, सात लक्षण। सात लक्षण को ले वे करके मेंडल अपने तीन प्रयोग देते हैं, तीन प्रयोग, है ना, तीन नियम देते हैं और इनके प्रयोग हैं दो। मेंडल अपने जीवन काल में, है ना, मतलब कि वही जो है अपने जो है मटर के पौधे में दो प्रयोग करते हैं। एक करते हैं एक संकर संकरण एंड सेकंड प्रयोग है मेंडल का द्विसंकर संकरण। एक संकर संकरण को इंग्लिश में बोलते हैं मोनो।
मोनोहाइब्रिड क्रॉस एंड द्विसंकर संकरण को डाई हाइब्रिड क्रॉस। तो यहां पर क्या है कि मेंडल के जो एक संकर संकरण का नियम है, है ना, यानी कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस, इसमें मेंडल के दो नियम समाहित हैं। कौन कौन से? मेंडल को आपको पता है मेंडल के तीन नियम हैं। पहला है प्रभाविता का नियम, प्रभाविता का नियम। दूसरा है पृथक्करण का नियम और तीसरा है स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम। याद रखिएगा कि मेंडल का जो है स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम किस संकर संकरण पर आधारित है, तो आपको जवाब देके बताना है कि स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम मेंडल के द्विसंकर संकरण क्रॉस पर आधारित है, द्विसंकर संकरण प्रयोग पर आधारित है, है ना। प्रभाविता का नियम इंग्लिश में बोलेंगे लॉ ऑफ डोमिनेंट, है ना। पृथक्करण का नियम लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। मेंडल के तीन नियम थे, प्रभाविता, पृथक्करण, स्वतंत्र अपव्यूहन। अब हम देखो एक संकर संकरण में क्या था, मेंडल एक जोड़ी लक्षणों को लेते थे, है ना। मेंडल क्या करते थे, एक जोड़ी लक्षणों के एक जोड़ी लक्षण लेते थे, है ना। एक जोड़ी लक्षण के आपस में विपरीत लक्षण के बीच में क्रॉस करवाते थे। द्विसंकर संकरण में मेंडल क्या करते थे, दो जोड़ी लक्षण लेते थे, दो जोड़ी विपरीत लक्षण लेते थे, उन्हीं के आपस में क्रॉस करवा देते थे। तो देखो मेंडल के प्रथम नियम लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट में क्या होता है, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट में क्या होता है कि इसको हम लोग प्रभाविता का नियम से जानते हैं, है ना। इस नियम में क्या किया जाता है कि दो जनकों के मध्य संकरण कराने पर, है ना, इसमें क्या किया जाता है कि दो विपरीत जनकों के मध्य, है ना, दो विपरीत जनकों के मध्य संकरण कराने पर यफवन पीढ़ी में क्या बोलता है कि यफवन पीढ़ी में केवल प्रभावी लक्षण ही देखने को मिलता है, है ना, केवल प्रभावी लक्षण ही देखने को मिलता है।
और अप्रभावी लक्षण होते हुए भी छिपा रहता है, यही है मेंडल का प्रथम नियम। मेंडल के प्रथम नियम में क्या होता है कि दो जोड़ी, है ना, दो विपरीत लक्षणों, ठीक है, दो विपरीत जनकों के मध्य, है ना, एक जोड़ी लक्षण वाला पौधा था, दो विपरीत जनक हैं। जैसे मेंडल ने लिया पहले में लंबा, लंबा को इंडिकेट किया मेंडल ने कैपिटल टी कैपिटल टी, टा से होता है टाल, है ना, टी से होता है टॉल, टॉल मीन्स लंबा, है ना। और आपको पता है कि जो जीन होते हैं वो हमेशा जोड़े में होते हैं। मेंडल ने जीन नहीं बोला था, जीन मेंडल के कई सालों के बाद, है ना, बीस तीस सालों के बाद जॉनसन नामक वैज्ञानिक आए थे जिन्होंने इसको जीन बोला था, लेकिन मेंडल ने इनको बोला था कारक, है ना, कारक, फैक्टर। अब हम लोग इसे मेंडेलियन कारक के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो एक जनक ये था, अब जस्ट इसका विपरीत जनक क्या होगा, लंबा का होगा आपका बौना। जब बौना होगा तो आप उसको शॉर्ट नहीं लिखेंगे स्मॉल एस स्मॉल एस, नहीं, इसी का स्मॉल लेटर कर देते हैं, स्मॉल टी स्मॉल टी। तो लंबे को हम लोग कैपिटल टी कैपिटल टी से इंडिकेट करते हैं और बौने को हम लोग स्मॉल टी स्मॉल टी से इंडिकेट करते हैं। फिर देखो अब युग्मक अलग अलग होंगे, कैपिटल टी कैपिटल टी, फिर इसके युग्मक अलग करो, स्मॉल टी स्मॉल टी। यहां पर एक चीज और समझने की बात है, जो लंबा है, क्या है, जो लक्षण लंबा है ये है प्रभावी, है ना, और ये है बौना है अप्रभावी। याद रखियो, इसको मत भूलियो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसका क्रॉस करवाइए, क्रॉस आप ऐसे करवा सकते हैं, ठीक है, कैपिटल टी स्मॉल टी, फिर आपका आएगा कैपिटल टी स्मॉल टी, फिर आएगा कैपिटल टी स्मॉल टी, फिर आएगा कैपिटल टी स्मॉल टी। या फिर इस क्रॉस को आप लोग पुनेट के चक्कर बोर्ड में करा सकते हैं। ये देखिए, आप चक्कर बोर्ड बनाइए, है ना, कैपिटल टी कैपिटल टी है, इधर लिख दीजिए कैपिटल टी कैपिटल टी, इधर स्मॉल टी स्मॉल टी लिख दीजिए स्मॉल टी स्मॉल टी। अब इसको मैच कराइए, capital T small T capital T small T, फिर capital T small T capital T small T. ये कौन सी पीढ़ी है? तो ये है आपकी एफ वन पीढ़ी, फर्स्ट जनरेशन है ये, ठीक है। क्या है? First generation. और फर्स्ट जनरेशन में मेंडल उस समय जीनोटाइप नहीं निकल रहे थे, है ना। फर्स्ट जनरेशन में कौन से पौधे प्राप्त हुए? तो सभी लंबे पौधे प्राप्त हुए, सभी लंबे पौधे, है ना। ये यहाँ पे लंबा पौधा था, ये यहाँ पे कैसा पौधा था? बौना। लेकिन एफ वन पीढ़ी में जितने भी पौधे प्राप्त हुए सभी लंबे थे, है ना। क्यों? क्योंकि लंबा आपका प्रभावी लक्षण था, है ना। लेकिन लंबे के साथ साथ बौने का भी इसमें गुण था, लेकिन मेंडल को पता नहीं था। क्या था? मेंडल को पता बिल्कुल भी नहीं था। मेंडल देखते हैं कि यार जब लंबा और बौने का आपस में क्रॉस करवाते हैं तो यार लंबा ही क्यों आता है, है ना। ये थोड़ा सा ए, समझने वाली बात है कि लंबा ही क्यों आ गया।
तब मेंडल थोड़ा सा सोचते हैं और देखिए ये इसका फीनोटाइप है, सभी लंबे पौधे, ये इसका फीनोटाइप है। अगर इसका जीनोटाइप देखोगे, इसके जीन में, तो इसके जीन में लंबे का भी गुण है, बौने का भी गुण है, तो सभी संकर लंबे पौधे होंगे, ठीक है। तो मेंडल थोड़ा सा देख के इसको चकरा जाते हैं। फिर क्या करते हैं कि जो एफ वन पीढ़ी से प्राप्त संतति है, क्या है, एफ वन पीढ़ी से प्राप्त जो संतति है कैपिटल टी स्मॉल टी, इसमें 50% आपके मेल हैं, है ना, और 50% क्या हैं, फीमेल हैं। बताइए, 50% मेल एंड 50% फीमेल। तो आपका प्रभाविता का नियम क्या है कि दो जनकों के मध्य संकरण कराने पर संतति में एक ही जनक के लक्षण प्रकट होते हैं। क्या होते हैं? एक ही जनक के लक्षण प्रकट होते हैं, और जो लक्षण प्रकट होते हैं उन्हें प्रभावी लक्षण कहते हैं, और जो प्रकट नहीं होते हैं उन्हें अप्रभावी लक्षण कहते हैं। यही है मेंडल का प्रथम नियम। क्या है? प्रथम नियम। अब मेंडल का जो सेकंड लॉ है, जिसको हम लोग बोलते हैं ए, जो है पृथक्करण का नियम। पृथक्करण के नियम को हम युग्मकों की शुद्धता का नियम के नाम से भी जानते हैं, कि इसे युग्मकों की शुद्धता का नियम भी कहते हैं। तो यफ, ये देखिए पृथक्करण के नियम में क्या करते हैं, मेंडल एफ वन पीढ़ी से प्राप्त संतति का आपस में क्रॉस पॉलिनेशन करा, ओ सॉरी सेल्फ पॉलिनेशन पर करा देते हैं, स्वपरागण आपस में करा देते हैं। इसका नर ले लेते हैं, इसका मादा ले लेते हैं। चलो कराओ कराओ, इसको मिटा दूं, इधर किनारे में करा देते हैं, देख लो भैया, है ना, देख लो। चलो capital T small T capital T small T, इसके युग्मक अलग करो, capital T small T capital T small T, फिर इसको मिलाओ, क्या आया, कैपिटल टी कैपिटल टी आया ना भैया, बताओ बताओ गलत हो तो, कैपिटल टी कैपिटल, फिर इससे इसको मिलाओ क्या आया, कैपिटल टी स्मॉल टी, फिर इससे इसको मिलाओ क्या आया, कैपिटल टी स्मॉल टी, फिर इससे इसको मिलाओ क्या आया, स्मॉल टी स्मॉल टी। ये कौन सी पीढ़ी है? तो ये है एफ टू पीढ़ी। और एफ टू पीढ़ी में लक्षण कौन से देखने को मिले, इसका फीनोटाइप क्या देखने को मिला, देखो इसका फीनोटाइप देखने को मिला, एक हमको देखने को मिला शुद्ध लंबा पौधा, बताओ एक शुद्ध लंबा पौधा देखने को मिला, ये फीनोटाइप नहीं है, ये भी लंबा है, ये भी लंबा है, ये भी लंबा है, तीन पौधे हमें लंबा देखने को मिले और एक पौधा हमें बौना देखने को मिला। ये है इसका फीनोटाइप, मतलब बाहर से हमने देख के बता दिया कि भैया तीन पौधे लंबे थे, एक पौधा बौना था। लेकिन अगर जीनोटाइप देखोगे, जीन के लेवल पर, है ना, जीन के लेवल पर यदि आप कूद के देखोगे तो आपको देखने को मिलेगा कि एक तो शुद्ध लंबा था, क्या था, एक शुद्ध लंबा था, और आपके दो संकर लंबे थे। कैसे? तो दो संकर लंबे थे और एक कैसा था, तो एक संकर बौना पौधा था। कैसा था?
संकर, संकर लंबे हैं दो पौधे, और एक कैसा था, तो एक बौना पौधा था, वो भी संकर नहीं, शुद्ध बौना पौधा। तो एक अनुपाते दो अनुपाते एक के अनुपात में लक्षण प्राप्त होता है। इसी को बोलते हैं मेंडल के पृथक्करण का नियम। इसको हम युग्मकों की शुद्धता का नियम के नाम से भी जानते हैं। देखिए, बनाइए इसको कॉपी में और इसमें लिखिए कि जो है युग्मक प्रत-, वो सॉरी पृथक्करण के नियम में, इस नियम के अनुसार युग्मकों के निर्माण के समय लक्षणों को प्रकट करने वाला कारक स्वतंत्र होकर युग्मकों में जाते हैं। लक्षणों को जो प्रकट करने वाले कारक होते हैं वो स्वतंत्र होकर युग्मकों में जाते हैं। इसी को युग्मकों की शुद्धता का नियम या फिर पृथक्करण का नियम कहते हैं, है ना। जिसके परिणाम स्वरूप जोड़े में, जोड़े में से एक ही कारक युग्मक में जाता है। जोड़े में से, इन दोनों में से जोड़े में से एक ही कारक युग्मक के रूप में चला जाता है। इसी को बोलते हैं पृथक्करण का नियम। या फिर ऐसे लिख सकते हैं कि मेंडल ने एफ वन पीढ़ी से प्राप्त संतति को क्या करते हैं कि मेंडल एफ वन पीढ़ी से प्राप्त संतति का जब आपस में स्वपरागण कराया तो एफ टू पीढ़ी में तीन अनुपाते एक के अनुपात में लक्षण देखने को मिले। यही है मेंडल के प्रभावित, मेंडल का पृथक्करण का नियम। और इस नियम को हम युग्मकों की शुद्धता के नियम के नाम से भी जानते हैं। तो हम आपके दो नियम पढ़ चुके हैं, law of dominant and law of segregation, प्रभाविता का नियम एंड स्वतंत्र अब सॉरी पृथक्करण का नियम। ये दोनों मोनोहाइब्रिड क्रॉस पर आधारित थे। किस पर? मोनोहाइब्रिड क्रॉस पर। अब हम लोग देखेंगे डाई हाइब्रिड क्रॉस, द्विसंकर संकरण पर जो मेंडल ने प्रयोग किया था, जिसका नाम है स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और अक्सर पूछा जाता है। तो बताइए शुरू करें? बताइए, इसको आप लोग लिख सकते हैं, फिर मैं इसको मिटाता हूं। बताइए कैसा लगा इसको पढ़ में? लिख ले जल्दी से, जल्दी से लिख लो भैया अपनी कॉपी में, है ना। फिर बाद में रोना वोना नहीं, क्योंकि मुझे रोते हुए बच्चे तनिक भी नहीं पसंद है, है ना। इसको साथ में लिखते चलो। देखो जो भी चीज़ें आप याद रखना, जो भी चीज़ें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, समझा रहा हूँ ना, उसको आप लोग तुरंत लिखते चलिए, है ना, तुरंत लिखते चलिए, तुरंत। तो उसमें एक परसेंट की भी लेट आपको नहीं करनी है। चलिए मैं थोड़ा सा पानी पी लूँ। तो चलिए देखते हैं कि जो मेंडल का तीसरा नियम है स्वतंत्र अभ्यूहन का नियम, इसमें दो जोड़ी लक्षण लेते हैं मेंडल। पहला लेते हैं बीज का आकार, है ना। मेंडल इसमें क्या लेते हैं, इसको लिख लीजिए आप यहाँ पर, समझाने के लिए बता रहा हूँ। बीज का आकार और बीज का रंग, है ना। इसमें पहला लेंगे प्रभावी और दूसरा लेंगे अप्रभावी, है ना। तो बीज का आकार कैसा है, उस सीड का शेप कैसा है। तो एक तो शेप लिया मेंडल ने गोल, है ना, जिसको कैपिटल आर कैपिटल आर से प्रदर्शित किया, और इसका अप्रभावी लक्षण है झुर्रीदार, इसको स्मॉल आर स्मॉल आर से प्रदर्शित किया। बीज का रंग मेंडल ने प्रभावी लक्षण लिया पीला, है ना, गोल पीला, कैपिटल वाई कैपिटल वाई, और अप्रभावी लक्षण लिया मेंडल ने हरा, स्मॉल वाई स्मॉल वाई। तो एक जोड़ी लक्षण तो ये वाला हो गया ऊपर वाला, दो जोड़ी लक्षण आपका नीचे वाला हो गया। तो मेंडल ने अपने स्वतंत्र अभ्यूहन के नियम में दो जोड़ी लक्षणों के बीच आपस में क्रॉस करवाया, दो जोड़ी लक्षणों के विपरीत लक्षणों के बीच आपस में मेंडल ने क्रॉस करवाया। अब मेंडल को देखने को क्या मिलता है समझियो, है ना, प्रभावी लक्षण अप्रभावी। चलिए, गोल पीला बीजपत्र वाला पौधा मेंडल लेते हैं, है ना, बीजपत्र वाला पौधा। फिर ये क्या है, फिर इधर मेंडल ने लिया झुर्रीदार हरा बीजपत्र वाला पौधा। लो इधर capital R capital R capital Y capital Y, small R small R small Y small Y. यदि इसके आपस में युग्मक आप निकालेंगे तो एक कैपिटल आर इससे मिल जाएगा, एक कैपिटल वाई इसमें, इससे, फिर इससे निकालोगे एक स्मॉल आर इससे, स्मॉल वाई इससे। अब अगर इन दोनों को आप आपस में मिला दोगे तो ये होगी आपकी एफ वन पीढ़ी। एफ वन पीढ़ी में मिलेगा capital R small R capital Y small Y. ये क्या है, ये है आपकी एफ वन पीढ़ी। बताओ कितने को यहाँ पे समझ नहीं आया, बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। एफ वन पीढ़ी है ना, प्रभावी लक्षण वाले पौधे यहाँ पे देखने को मिलते हैं, है ना। कैसे पौधे मिले, तो सभी गोल और पीले पौधे मिलते हैं। कौन से, गोल और पीले, है ना। ये प्रभावी लक्षण है, ये भी प्रभावी है, गोल है पीला है। फिनोटाइप, जीनोटाइप देखेंगे तो संकर गोल और संकर पीला, है ना। तो प्रभावी लक्षण वाले पौधे हमें एफ वन पीढ़ी में देखने को मिलते हैं। अब एफ वन पीढ़ी में होता क्या है, अब एफ वन पीढ़ी में इन्हीं का आपस में, एफ वन पीढ़ी से प्राप्त संतति का आपस में स्वपरागण होता है, इन्हीं का आपस में स्वपरागण करा दिया जाता है। तो चलो एक कराओ, यहाँ पे ले लो capital R small R capital Y small Y, एक इधर ले लो capital R small R capital Y small Y. इसके अगर तुम क्रॉस करवाओगे तो चार युग्मक बनेंगे, देखना अभी, capital R capital Y capital R small Y, फिर small R capital Y small R small Y. देखो चार युग्मक बने, इधर भी कराओ, इधर भी देखना चार युग्मक बनेंगे, कैपिटल आर कैपिटल वाई, फिर capital R small Y, capital R वो सॉरी Small R capital Y small R small Y, है ना। बताओ बताओ, बिल्कुल सिंपल है। बोलो भैया तुम इसको कैसे करवा दिए, हमरे पल्ले ना पड़ा। देखो कैपिटल आर स्मॉल आर अलग करो, कैपिटल वाई स्मॉल वाई अलग करो, इसके युग्मक निकालो, capital R small R capital Y small Y. देखो इस बड़ा हो, बड़ा करके दिखा रहा हूँ ना, मिलाओ, कैपिटल आर कैपिटल वाई, फिर कैपिटल आर स्मॉल वाई, फिर देखो small R capital Y small R small Y. देखो ये जो चार युग्मक मिले यही ऊपर आपको देखने को मिले हैं। बताइए बताइए मेरे को जल्दी नीचे कमेंट बॉक्स में, मैं इंक डाल लेता हूँ तब तक। सभी लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अभी बज रहे हैं एक बज के दस मिनट, ये दिन के एक नहीं रात के एक बज के दस मिनट हैं। कब? रात के एक बज के दस मिनट। आज पंद्रह तारीख है, पंद्रह जनवरी को ये वीडियो शूट हो रहा है। रात के एक बज के दस मिनट हो चुके हैं। अब आप लोग समझ सकते हैं मैं कितनी देर तक कंटेंट ढूंढता हूँ, समझता हूँ, फिर आपको समझाने के लिए आता हूँ। आपको क्या लगता है कि एक तीस मिनट चालीस मिनट के वीडियो के लिए तीन से चार दिन का समय लगता है, है ना। बैक कैमरा, कैमरा के पीछे तीन से चार दिन का समय लगता है। जब तक मैं अच्छी तरीके से उस टॉपिक पर सेटिस्फाइड नहीं हो जाता हूँ, उस टॉपिक को अच्छे तरीके से नहीं समझ लेता हूँ, तब तक मैं उसको वीडियो बना के उसको डिलीवर नहीं करता हूँ, है ना। पहले मैं अच्छे से समझूंगा, जब मैं अच्छे से समझ जाऊंगा तब मैं समझूंगा कि मैं अब अच्छे तरीके से इसे समझा सकता हूँ, तभी समझाता हूँ। बताइए, यही था बिल्कुल सिंपल। अब इसी चीज को मेंडल अपने ये जो है क्रॉस करेंगे, इसका क्रॉस, इसका ऐसे, इसका ऐसे करोगे तो यार बहुत हो जाएगा। इससे पहले इन चारों का कराओ, फिर इससे इन चारों, फिर इन चारों को, तो ऐसे किरण आरेख खींचना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। इसीलिए मेंडल जो है सहारा लेते हैं पुनेट का चकर बोर्ड। तो मैं साइड हटता हूं, इसको आप लोग लिख लीजिए। अब मैं बताऊंगा आपको पुनेट का चकर बोर्ड, ठीक, चकर बोर्ड से, ठीक है। तो इसमें यदि आप लिखना चाहें, ठीक है, लिखना चाहें तो आप क्या लिख सकते हैं, लिखिए कि मेंडल के नियम के अनुसार जनक से लक्षण स्वतंत्र होकर संतति में जाते हैं। जब संतति में जाते हैं कोई लक्षण किसी से जुड़ा नहीं होता है, सभी लक्षण स्वतंत्र होते हैं, और यही है मेंडल के स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम, ठीक है। चलिए इसको मिटा दूं मैं यहां से, इधर का मिटाऊंगा बस। देखो लिख सकते हैं अभी तक, अभी आप लोग, क्योंकि अभी मैं मिटाया नहीं हूं, लेकिन अब मैंने मिटा दिया, अब नहीं लिख सकते। अब तो समझा दिया हूं यार, इतने अच्छे समझा दिया आपको, याद ही हो गया होगा। बताइए, याद ही हो गया होगा, याद हो गया ना।
चलिए इसको पुनेट के चक्कर बोर्ड में रखेंगे। चक्कर बोर्ड खिंचा डालो ना, एक दो तीन और चार, एक दो तीन और चार। चलो ऊपर रखो इधर कैपिटल आर कैपिटल वाई, फिर रखो capital R small Y, small R capital Y, small R small Y, capital R capital Y ये वाला रखो, फिर कैपिटल आर स्मॉल वाई, दोनों सेम है, small R capital Y, small R small Y. अब इनको आपस में मिलाओ, मिलाओ, capital R capital R, capital R capital R, capital Y capital Y, फिर इससे इसको मिलाओ, capital R capital R capital Y small Y, capital R small R capital Y capital Y, capital R small R capital Y small Y, है ना। फिर देखो capital R capital R capital Y small Y, capital R capital R small Y small Y, capital R small R capital Y small Y, capital R small R small Y small Y, ऐसे करके आपको लिखना है। इससे इसको मिलाओ, capital R small R capital Y capital Y, capital R small R capital Y small Y, है ना। फिर small R small R capital Y capital Y, small R small R capital Y small Y. फिर देखो capital R small R capital Y small Y, capital R small R small Y small Y, small R small R capital Y small Y, small R small R small Y small Y. इतने लक्षण हमें देखने को मिले। मेंडल के प्रभाविता के नियम में क्या था कि केवल प्रभावी लक्षण ही देखने को मिलता था, है ना। इसमें क्या है, इसमें जो देखिए अभी मैं मिटा दिया, मैंने आपको बताया गोल और पीला, है ना, प्रभावी लक्षण गोल था पीला था, तो हमें गोल के साथ हमेशा पीला लक्षण ही देखने को मिलना चाहिए according to law of dominant, प्रभाविता के नियम के अनुसार हमें प्रभावी लक्षण के साथ ही देखने को मिल, मिलना चाहिए। लेकिन मेंडल ने बताया कि लक्षण स्वतंत्र हैं, लक्षण किसी में भी जा सकते हैं, गोल के साथ हरा भी आ सकता है, क्या सकता है, गोल के साथ पीला जरूरी हो ये तो ठीक है, लेकिन गोल के साथ हरा भी आ सकता है क्योंकि लक्षण स्वतंत्र हैं, है ना। झुर्रीदार के साथ, है ना, झुर्रीदार अप्रभावी था, हरा भी अप्रभावी था, झुर्रीदार के साथ पीला भी आ सकता है। फिर यहाँ पर मेंडल देखते हैं कि कैपिटल आर कैपिटल आर से किसका प्रदर्शित करते हैं, गोल को, कैपिटल वाई कैपिटल वाई से पीला, है ना, तो गोल पीला, कैपिटल वाई स्मॉल वाई से पीला, संकर पीला, है ना, गोल पीला, है ना, गोपी, गोल तो है, पीला भी है, है ना, गोल पीला, गोल भी है पीला भी है, गोल पीला। फिर इसको देखो, गोल पीला, capital R capital R capital Y small Y. देखो ये गोल तो है लेकिन ये स्मॉल वाई है, हरा है। ये गोल तो है लेकिन ये पीला है। गिनना एक दो तीन चार पाँच छः, ये गोल तो है लेकिन हरा है, कैपिटल आर से राउंड है, गोल है लेकिन हरा है। फिर गोल पीला, फिर क्या है, गोल पीला, फिर झुर्रीदार पीला, फिर झुर्रीदार पीला, फिर गोल पीला, फिर गोल हरा, फिर झुर्रीदार small capital Y small Y पीला, फिर झुर्रीदार हरा। मिलाओ, गोल पीला वाले कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। नौ पौधे कैसे देखने को मिले, गोल और पीला। कैसे देखने को मिले, गोल पीला। फिर गोल पीला के बाद गोल हरा, देखो गोल हरा एक, गोल हरा दो और गोल हरा तीन। तो तीन पौधे हमें देखने को मिले गोल और हरा, ठीक है। फिर देखो गोल हरा के बाद गोल पीला, गोल हरा, गोल पीला, गोल पीला, झुर्रीदार पीला देखो कितने हैं, है ना। ये क्या है, ये है गोल हरा। अब हम लोग देखते हैं झुर्रीदार पीला, झुर्रीदार पीला एक, झुर्रीदार पीला दो, झुर्रीदार पीला तीन। तो तीन पौधे हमें झुर्रीदार पीले को भी देखने को मिले और एक पौधा हमें झुर्रीदार हरे को देखने को मिला, झुर्रीदार हरा। ये है इसका फीनोटाइप, है ना, फीनोटाइप। अब आप लोगों से एक काम है, आप लोग इसका जीनोटाइप मुझे बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में, और सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे कि इसका जीनोटाइप क्या होगा। जीनोटाइप मतलब ये गोल तो है, पीला भी है, शुद्ध गोल शुद्ध पीला, ये शुद्ध गोल है लेकिन संकर पीला है। क्या है, शुद्ध गोल संकर पीला, संकर गोल शुद्ध पीला, संकर गोल संकर पीला, शुद्ध गोल संकर पीला, शुद्ध गोल शुद्ध हरा, संकर गोल संकर पीला, संकर, ए, संकर गोल शुद्ध हरा, संकर गोल शुद्ध पीला, संकर गोल संकर पीला, शुद्ध झुर्रीदार पौधा और शुद्ध पीला, शुद्ध झुर्रीदार पौधा संकर पीला, है ना। ऐसे करके आप यहाँ पर फीनोटाइप बताइए कि इसका फीनोटाइप क्या होगा। तो ये था मेंडल का तीसरा नियम। क्या था, मेंडल का तीसरा नियम। तो मेंडल ने क्या किया तीसरे नियम में, दो जोड़ी विपरीत लक्षणों वाले जनकों के बीच आपस में क्रॉस करा दिया, है ना। गोल पीले बीजपत्र वाले पौधे और झुर्रीदार हरे बीजपत्र वाले पौधे के बीच जब क्रॉस करवाया तो मेंडल ने बताया कि सभी लक्षण स्वतंत्र हैं, कोई लक्षण किसी में भी जा सकता है और उनको नौ अनुपाते तीन अनुपाते तीन अनुपाते एक के अनुपात में लक्षण देखने को मिलता है, है ना। यदि आप इसकी डिफिनीशन की तरह लिखेंगे तो डिफिनीशन है, देखिए सुन लीजिए, लिखना चाहें तो आप लिख भी सकते हैं कि मेंडल ने जब मटर के पौधे में दो विपर्यासी लक्षणों, है ना, विपर्यासी मतलब विपरीत लक्षणों, अतः गोल पीले बीजपत्र वाले और झुर्रीदार पीले बीजपत्र वाले पौधे के मध्य संकरण कराया तो प्रथम पीढ़ी में प्रभाविता के नियम के अनुसार गोल पीले बीजपत्र वाली संतति प्राप्त हुई, किंतु एफ वन पीढ़ी में स्वपरागण कराने पर द्वितीय पीढ़ी में संतति नौ अनुपाते तीन अनुपाते तीन अनुपाते एक के अनुपात में प्राप्त हुई, है ना। ये कौन सी पीढ़ी थी? तो एफ टू पीढ़ी थी ये। एफ वन पीढ़ी में सभी क्या हो, प्रभाविता का नियम के अकॉर्डिंग आपका जो है संकर संत, वो सॉरी, ये प्रभावी लक्षण वाली संतति प्राप्त हुई, है ना। Capital R small R capital Y small Y वाला पौधा, ठीक है, फिर प्राप्त हुई। नौ गोल पीले और एक झुर्रीदार हरा और तीन गोल पीले जनक वाले पौधे मेंडल के नियम के अनुसार ये सभी लक्षण स्वतंत्र होकर संतति में जाते हैं। यही है मेंडल के स्वतंत्र अव्यूहन का नियम। तो मुझे उम्मीद है ये टॉपिक आपको समझ आया होगा। और ऐसे यदि आपको सह प्रभाविता, अपूर्ण प्रभाविता और परीक्षण संकरण के बारे में भी जानना है तो वो वीडियो आपको आई बटन पर आपको मुझे उम्मीद है मिल गया होगा। आप वहां पर जा करके अच्छे से देख सकते हैं और अपनी पढ़ाई को अच्छे तरीके से कंटिन्यू कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हुआ होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और अपने, अपने दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि हमें बदला नहीं बदलाव चाहिए। Wish you all the best, thank you.